क्या हाल है आप सबके? कुछ दिन पहले हमने एक सेशन किया था, सेशन था सुपर प्लानर सेशन। आप लोगों ने बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, बहुत मजा आया था, बहुत इंटरैक्टिव डायलॉग था और मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। इस सेशन के एंड पर मैंने आपसे ये कहा कि मैं रेगुलर आपके कांटेक्ट में रहूँगा और हम दोनों मिलकर के कोशिश करेंगे कि जो neet 2024 है उसमें हमें जो सक्सेस चाहिए उसके लिए एकेडमिक और नॉन एकेडमिक जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं उसके ऊपर हम ढंग से काम करें। तो हमारा जो टारगेट है वो ये है, neet 2024 में हमें एक बहुत अच्छी सीट चाहिए और इसके जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं उनके ऊपर हम बात करें। उस दिन हमने बात करी थी, हमने ये कहा था कि एनसीईआरटी आपको पढ़ना है, आपने कोई Online या ऑफलाइन क्लास करनी है। अगर आपको याद आ रहा है, इस तरह से हमने कहा था कि एक प्रोसेस है, शब्द हमने इस्तेमाल किया था, एक प्रोसेस है। आपने क्लास किया, आपने उसको पढ़ा, आपने उसको थोड़ा बहुत रिवाइज किया, एक हाइपोथेटिकल, एक हाइपोथेटिकल आपके लिए प्लानर बनाने की भी कोशिश की थी कि दिन में कितने बजे से कितने बजे तक आप इस काम को कर सकते हैं। इसके बाद हमने ये कहा था कि आप क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कीजिए और उसके बाद में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि एक टेस्ट दीजिए। ये टेस्ट आपके अपने इंस्टीट्यूट का तो होगा ही होगा, हमने ये कहा था कि एक एक्स्ट्रा टेस्ट सीरीज जरूर करिए। ये बहुत, अ, हमने कहा था कि एक एक्स्ट्रा टेस्ट सीरीज जरूर कीजिए ताकि उसी क्वेश्चन को डिफरेंट पर्सपेक्टिव से आपको देखने की आदत हो जाए। इससे आप एनोटेट कीजिए कि आपने क्या सीखा और उसके बाद आप आगे बढ़िए। ये एक हमने प्रोसेस की बात करी। यहां पर जब मैं आपसे बात कर रहा था तो एक बहुत शानदार बात हमें समझ में आ गई कि neet 2024, यहां पर हम फिर लिख लेते हैं neet 2024, इसको इसमें बहुत अच्छा करने के लिए it is given कि आपका एकेडमिक नॉलेज बहुत अच्छी होनी चाहिए। यह बात तो तय है। इसके पीछे सिंपल सी बात यह है कि इस पेपर में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, zoology पूछा जाता है। तो हमने कहा कि क्योंकि इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बॉटनी और zoology पूछा जाता है, इनमें कुछ फैक्ट्स हैं और इनमें कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं और उनको आपको याद करना है, आपने उनको समझना है, आपने कैलकुलेट करना है फॉर that matter. इन सब चीजों को आपको करना ही पड़ेगा क्योंकि इसमें से वो 180 क्वेश्चन पूछे जाएँगे। सो अगर किसी की एकेडमिक स्ट्रांग नहीं है तो इसका मतलब उसका सिलेक्शन नहीं होगा। ये बात तो तय हो गई, ये बात हमें समझ में आ गई, बिल्कुल क्लियर हो गया। लेकिन एक बहुत शानदार बात जो आप लोगों से डिस्कस करने में निकली वो ये निकली कि इट इज नॉट नेसेसरी कि कोई लीनियर रिलेशनशिप है एकेडमिक का और रिजल्ट या सक्सेस का।
सो, जब हम बात कर रहे थे तो इसका मतलब ये हुआ कि हम ये कह रहे हैं कि जिसे हम अच्छा बच्चा कहते हैं, अच्छा बच्चे का मतलब आप यहां समझ लीजिए, मेरे हिसाब से सारे बच्चे अच्छे होते हैं। मेरा तो मानना यह है कि एक एंट्रेंस एग्जाम आपकी ज़िंदगी की वर्थ डिसाइड नहीं करता, इससे फ़र्क नहीं पड़ता एक एग्जाम में आप कैसा कर रहे हैं, इससे ये नहीं होता कि आप अच्छे हैं कि नहीं है। मतलब ये कि आपने एक एक्स एग्जाम में अच्छा नहीं किया तो आप बहुत बेकार हैं, और एक एक्स एग्जाम में आपने अच्छा किया तो इसका मतलब आप बहुत अच्छे हैं, ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं है। लेकिन मैं बार-बार बच्चों से कहता हूं, आपकी चॉइस का कैरियर है, ये कैरियर आपने अपनी मर्जी से चूज किया है, आप चाहते हैं डॉक्टर बनना, इसीलिए बेस्ट एफर्ट देना आपका कर्तव्य है। यहां से एंजाइटी हटाइए, आपने अपना बेस्ट करना है, उसके बाद होगा या नहीं होगा उसको भूल जाइए। ये चीज कभी भी दिमाग में नहीं लानी चाहिए कि होगा कि नहीं होगा। सोचना केवल ये है, what is more important question is कि मैं वो सारे काम कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं जो मेरी चॉइस के कैरियर में सक्सेस के लिए जरूरी है। मेरी चॉइस है, किसी ने मुझे जबरदस्ती नहीं कहा, मैं बनना चाहता हूं, मैं इस यज्ञ में क्या-क्या आहुति देने को तैयार हूं, क्या-क्या सेक्रीफाइस करना कर सकता हूं, और क्या मैं अपना बेस्ट एफर्ट दे रहा हूं कि नहीं दे रहा हूं। कम से कम मुझे अपने आप से ईमानदार होना चाहिए, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझना चाहिए। ये बात तय है। लेकिन फिर भी चलिए, हमने कहा कि उसी पार्लेंस में बात करते हैं, एक बच्चा काफी पढ़ता है, काफी काफी मेहनत कर रहा है, पूरे वो जो घंटे हैं, वो जो टाइम टेबल है उसको फॉलो कर रहा है। फिर हमने ये देखा कि इट इज नॉट नेसेसरी कि वो ह्यूजली सक्सेसफुल हो। सो हम कई बार ये देखते हैं कि बहुत एकेडमिकली कई बारी, अ, उतने अच्छे ना होकर के भी हमने देखा कि रिजल्ट कई बार बहुत ज्यादा आ जाता है। एक बात तो तय है कि जिस भी जने ने बड़ा अच्छा रिजल्ट दिया है नीट एंट्रेंस एग्जाम में, उसने प्रोसेस को फॉलो किया है। डिसिप्लिन तो सारे के सारे हैं, लेकिन डिसिप्लिन बहुत सारे लोग होते हैं, उनमें से कुछ इतनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो सक्सेस लेके आते हैं। तो हमारा निष्कर्ष यह निकला था कि इसमें कुछ नॉन एकेडमिक रोल भी है, किसी और चीज की भी जरूरत पड़ती है, और ये करीब करीब बराबर है। एकेडमिक और नॉन एकेडमिक का कंट्रीब्यूशन करीब करीब बराबर है। अगर आप मेरे से वाकई में मेरे दिल की बात पूछें तो मैं ये कहता हूं कि नॉन एकेडमिक साइड शायद ज्यादा जरूरी है। मा-, मान लीजिए मैं आपको बायो का एग्जांपल देता हूं। सो बायो के बारे में मैं पक्के तौर पे जो बात कह सकता हूं, इधर देखिए, biology में क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ की जो किताब है इसमें से सारे 90 क्वेश्चंस आने, all 90 questions will be from NCERT, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं। अब इन दोनों में मिलाकर के 550 पन्ने हैं, और 11वीं के बच्चे के लिए जो 2 साल तैयार, तैयारी कर रहा है उसके पास 700 प्लस दिन है, जो एक साल भी तैयारी कर रहा है उसके पास भी 350, 360 प्लस डेज है। Now try to understand what we are seeing. इतनी बड़ी डिमांड नहीं है एकेडमिक, ये इतनी बड़ी डिमांड नहीं है, 500 ही पन्ने हैं, उसमें से ही आना है। और देखिए, अगर आपने एक दिन में 2-3 पन्ने भी पढ़े तो आप इस किताब को 3 4 5 बार पढ़ सकते हैं। पहली बारी तो आपको टाइम लगेगा, आपको 2-3 पन्ने, और उसके बाद जब दूसरी बार पढ़ेंगे तो 6-7 पन्ने पढ़ेंगे। आप ये देखिए, आप 3-4 बार इस किताब को पढ़ सकते हैं। कहने का मतलब यह है, it is not a very very big deal. लेकिन what is big deal is a self belief, a confidence, अपनी कैपेबिलिटी में विश्वास, ये मानना कि मैं कर सकता हूं। क्योंकि कोई भी चीज दो बार बनती है, पहले दिमाग में और उसके बाद रियलिटी में। अगर जिस चीज को आप सोच नहीं पा रहे हैं तो वो वाकई में बनेगी भी नहीं। अपने सोच को बड़ा करना, अपने विजन को बड़ा करना, वाई समझना कि मैं ये काम कर क्यों रहा हूं, ये सारी की सारी चीजें, ऑप्टिमिज्म चाहिए, हार्ड वर्क चाहिए, ऑब्वियसली डिसिप्लिन चाहिए, डिलेड ग्रेटिफिकेशन चाहिए, और उसके लिए फिर वो चाहिए कि ये काम मैं कर क्यों रहा हूं बार बार, क्योंकि अदरवाइज इतना आसान नहीं होता, डिसिप्लिन में पेन होता है। ये सारी की सारी चीजें, ऑप्टिमिज्म होनी चाहिए, कर ही लूंगा, कोई बात नहीं, ओकेजनली गड़बड़ हो रही है, एक आध टेस्ट खराब हो गया है, कोई बात नहीं, ऑप्टिमिज्म होना चाहिए, अगली बार देखेंगे। सो ये एक जज्बा होना चाहिए। अगर कहीं पे थोड़ी हार भी है तो उसको स्वीकार करना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि इससे आगे मेरे को क्या सीख मिलती है। ये सारी की सारी फ्लेक्सिबिलिटी हो सकता है कि मैं जो काम कर रहा हूं वो बिल्कुल ठीक ना हो, हो सकता है उसमें थोड़ा बहुत फ्लेक्सिबिलिटी की जरूरत है। रास्ता बजाय बिल्कुल सीधा जाने के हो सकता है रास्ते में एक रुकावट है जिसकी तरफ ऐसे घूम के मुझे जाना है। ये फ्लेक्सिबिलिटी भी होनी चाहिए, माई वे और हाई वे नहीं। ये कह रहे हैं कि हाँ, दूसरा आदमी अगर कोई फीडबैक दे रहा है तो वो सच भी हो सकता है। आपको एक एनालाइज करना चाहिए क्या ये मेरी प्रॉब्लम हो सकती है, और उसे जिंदगी में आप, आप उसको अप्लाई करें। सबसे बड़ी चीज ये है, अप्लाई करें। सक्सेसफुल लोगों के साथ आप बैठ रहे हैं, उनकी गलतियों से आपने सीखना शुरू किया, उनसे आपने सीखा कि आपने क्या किया। आपके पास एक मेंटर अवेलेबल है जिससे आप बात कर सकते हैं। देखिए कितनी सारी चीजें मैंने आपको बताई, देखने में ऐसा लग रहा होगा पता नहीं कितनी बड़ी रॉकेट साइंस है, पर है नहीं। सो इस नॉन एकेडमिक चीजों पर हम बात करेंगे रेगुलरली आपके साथ में। सो ये जो मैंने आज पहला वीडियो किया है, इसके बाद आप ये समझिए कि मैं हर, हर कुछ दिनों में आपके साथ आऊंगा और आपको ज्ञान ना दे करके कुछ टेंजिबल बातें बताऊंगा। टेंजिबल बातें वो है जिसे हम वाकई में कर सकते हैं, उसको करने का तरीका देखेंगे कैसे करते हैं, और उसका कोई रिजल्ट सामने आएगा कुछ दिनों में, हमें पता चलेगा कि इससे हमें फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। हो रहा है तो उसको फॉलो करेंगे, नहीं हो रहा है तो छोड़ देंगे। मुझे उम्मीद है ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। अब देखिए आगे, मान लीजिए मैं यहां पर आपसे एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये कह रहा हूं कि let us से कि आपके पास एक डेफिनेट चीफ एम होना चाहिए। तो अगर सक्सेस आपको चाहिए तो एक बहुत बड़ी किताब का मैं ये एक पॉइंट ले रहा हूं, एक बहुत बड़ी किताब है, सेल्फ हेल्प बुक, बहुत बड़ी किताब है। उन्होंने ये कहा कि जिंदगी में एक डेफिनेट चीफ एम होना चाहिए। अब आप ये देखिए कि यहां पर लिखा है मैंने चीफ एम और यहां पर मैंने क्या लिखा है, डेफिनेट। इस वर्ड का मतलब समझिए। Now this chief aim has to be defined, पूरे तौर पे होना चाहिए। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आप जिंदगी में क्या करना चाहते हैं और आप ये कहते हैं कि मैं जिंदगी में बहुत अच्छा करना चाहता हूं, बहुत अच्छा करना चाहता हूं, तो इसका मतलब क्या है? तो मुझे ये समझाओ कि इसका मतलब क्या है, ये क्या क्या समझूं मैं, इसका मतलब क्या है? मान लीजिए, चलिए फाइनेंशियल बात में करते हैं। अगर मैं ये पूछता हूं कि किसी भी जने से ये पूछता हूं कि बताइए आपका फाइनेंशियल एम क्या है, और वो कहता है कि मैं बहुत सारे पैसे कमाना चाहता हूं, बहुत सारे पैसे कमाना चाहता हूं, बहुत सारे पैसे कमाना चाहता हूं, मैं मेहनत करूंगा, मैं पूरा लीगली अच्छी तरीके से पैसे कमाना चाहता हूं, मान लीजिए ये कह दिया, पर ये बेटे डेफिनेट नहीं है। इसमें क्या होगा, अगर मान लीजिए आप एक गोल आपका, आप एक चीफ एम में अगर आप टाइमलाइन लगा दें तो फिर वो डेफिनेट आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल नीट एस्पिरेंट के बच्चे को अगर वो ये कहता है कि जी आपका neet 2024 में मैं बहुत अच्छा करना चाहता हूं, अब एकदम आप समझ गए कि इसका मतलब क्या है, बहुत अच्छा करना चाहता हूं, तो आप समझ गए कि ये डेफिनेट नहीं है, ये डेफिनेट नहीं है। आपने ये कहा कि 5 मई होगा कि नहीं होगा एग्जाम, आप डेट डाल दीजिए 5 मई 2024, मेरे ख्याल से ये संडे होना चाहिए। इस दिन नीट एंट्रेंस एग्जाम है। ये नीट एंट्रेंस एग्जाम पांच बजे, दो बजे से, दो बजे से शुरू होगा और पांच बज के बीस मिनट पर होगा। इसमें मुझे 180 क्वेश्चन करने हैं और मेरे को 180 करेक्ट करने हैं। और सुनिए बड़े ध्यान से, सपने में बार-बार कहता हूं, एक बड़ा फेमस बात मैं कहता हूं, आप लोग भी जानते हैं, मेरी बड़ी प्रिय बात है, सपने भिखारियों की तरह मत देखिए। जब आप विजन देखते हैं, सपने देखते हैं, तो ऐसे समझिए आपके हाथ में एक मैजिक वॉन्ड है, एक जादू की छड़ी है, सब कुछ पॉसिबल है। क्योंकि जब आप दिमाग में सोचेंगे तब आप सोचेंगे इस काम को करना कैसे है। आप ये मत सोचिएगा कि एक आखिरी सीट मिल जाए, सीट भी मैं घर से ले जाऊंगा, अपनी गाड़ी की उखाड़ के ले जाऊंगा, अपनी जो स्टडी टेबल है वो वाली सीट ले जाऊंगा, इसका भी खर्चा सरकार से नहीं करवाऊंगा, सीट मैं ले जाऊंगा, दो चार और लोगों की सीट मैं ले आऊंगा, मेरा कंट्रीब्यूशन हो जाएगा। इस तरह की बात नहीं करनी है आपने। छोटा सा ये हो जाए, छोटा सा वो हो जाए, थिंक ग्रैंड।
मैग्नेनिमिटी से सोचिए, आपने अपने, क्योंकि आप किसी को बता नहीं रहे हैं, आप सड़क पे खड़े होकर के या भाषण नहीं दे रहे हैं लोग, अभी आपको एम्बेरस होने की जरूरत नहीं है, वैसे भी नहीं होना चाहिए, वैसे भी नहीं होना चाहिए, आपका अपना ड्रीम है, इसमें क्या बात हो गई। एग्री? आपने ये कहा कि मुझे 180 में से 180 करेक्ट करने हैं, मुझे 720 नंबर चाहिए और मुझे एम्स दिल्ली में जाना है। अब मुझे एक बात बताइए, क्या ये बात सही है कि इससे ये एम बेहतर लिखा गया है? देखिए आप बड़े ध्यान से, आप बताइए, आप ये एम करना चाहते हैं कि इस एम को करना चाहते हैं? जो चीज दिख नहीं रही टारगेट, उस पर निशाना कैसे लगाएंगे? ये तो दिख रहा है आपके पास में। अब आपने ये कहा कि ये मेरा एक क्या है, डेफिनेट चीफ एम है। सो, सबसे पहले ये डेफिनेटिव, डेफिनेट चीफ एम, और इस एम को प्लीज, इस एम को लिख लीजिए, इस एम को लिख लीजिए, ध्यान से समझिए बेटे, मैं आपसे ये कह रहा हूं, पुट इट इन राइटिंग। एक बड़ा सा चार्ट पेपर लीजिए, उस पर बोल्ड पेन से लिख लीजिए कि आपका एम क्या है, और इसको ऐसी जगह प्लेस करिए जो कम से कम दिन में एक बार, once a day, now this is I am saying at least, at least दिन में एक बार आपको दिखाई दे। ये लिखा हुआ आपको दिखाई देना चाहिए। इसे लिख के किसी अखबार में लपेट के संदूक में दबा के मत रख देना कि इसके बाद देखेंगे, इसको एक साल बाद धूप लगाएंगे। इसको धूप लगाओ, इसको सामने रखो, ये आंख से दिखना चाहिए, ये टारगेट दिखना चाहिए। इससे होगा ये कि आप अपने सबकॉन्शियस माइंड को एक ऑटो सजेशन कर रहे हैं, ऑटो सजेशन कर रहे हैं। बार बार एक चीज उसके दिमाग में जब आ रही है तो आप ये देखेंगे कि आपका दिमाग मान लेता है इस बात को। जब आप बार बार एक ही चीज दिमाग को समझाते हैं, ये मुझे करना है, ये मुझे करना है। आपने बचपन में जिद करी थी, आपको बाजार में कोई चीज चाहिए था आपके पेरेंट्स के पास, उस टाइम शायद जेब में और किसी काम के लिए पैसा था, लेकिन आपको एक खिलौना चाहिए था, आप जमीन पर लेट गए और आपने जोर जोर की रोना शुरू किया। जब आप बहुत छोटे थे, आसपास के लोगों ने रुक के देखा कि ये बच्चे के साथ क्या जाती हो रही है, और आपके पेरेंट्स को वो खिलौना खरीदना पड़ गया। मेरा मतलब क्या है, इसको पॉजिटिव तरीके से लीजिए। यहीं से मेरी बात समझिए कि ये जो ऑटो सजेशन है, ये जो सबकॉन्शियस माइंड को इंप्रूव करता है, इसीलिए मेरा ये जो चीफ एम है बहुत शानदार होना चाहिए। ठीक है, मैं सबसे बढ़िया जेब काटने वाला नहीं बनना चाहता हूं, कहीं मैं रोज ही अपने आप को ऑटो सजेस्ट करना शुरू कर दूं। Please try to understand what we are saying. ये जो दिमाग है बड़ा बड़ा फर्टाइल है आपका सबकॉन्शियस माइंड, इसमें आप जो बोएंगे उग जाएगा।
अगर आपने पॉजिटिव बोया तो ये पॉजिटिव बन जाएगा, अगर ये नेगेटिव बोया तो आपने नेगेटिव, नेगेटिव चीजों को कर लेंगे। हिस्ट्री इस बात की साक्षी है, इस, इस चीज को 100% हिस्ट्री में आपको हर हजारों एग्जाम्पल मिलेंगे कि इस पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड का इस्तेमाल करके प्रॉपर लोग बड़े-बड़े इन्वेंटर्स बने हैं, बहुत बड़े, अ, जो रिफॉर्मिस्ट हैं वो बने हैं, बहुत शानदार जो जिन्होंने चेंज किया ऐसे पॉलिटिशियंस बने और दूसरी तरफ टायरेंट्स बने हैं, डिक्टेटर्स बने हैं, जिन्होंने लोगों की जिंदगी को क्या कर दिया है, अ, बहुत खराब कर दिया है। चॉइस आपकी है, आपने एक डेफिनेटिव चीफ एम जो अपना रखना है वो बड़ा ग्रैंड होना चाहिए, वो लीगल होना चाहिए, वो जिंदगी में सबको किसी का नुकसान ना करे इस तरह का होना चाहिए, दूसरों के लिए आप एक, एक प्रेरणा का स्रोत बने, ये सारी चीज होनी चाहिए, इस तरह का एम, और उसे अपने सामने टांग दीजिए और वो रोज रोज आपको दिखाई देना चाहिए, ये मुझे करना है। एक तो मैंने आपको टेंजिबल चीज बताई है, बताइए इसमें क्या चीज है जो आप नहीं कर सकते, क्या ये डूएबल है कि नहीं है, इसको किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, आपका एक चार्ट पेपर और उस पर जो आपने लिखा वो 15 दिन में आपको लगेगा बेकार है, इसे फाड़ के फेंक देना, क्या खराब हुआ आपका। सो कहने का मतलब है हम बार-बार यहां पर वो बात करेंगे जो जिंदगी में एक्चुअली बड़ी आसानी से की जा सकती है। सो पहली चीज तो हमें यह समझ में आ गई कि डेफिनेट चीफ एम चाहिए। आज की बात का बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा यह था। आगे देखिए, इसके बाद मैं आपसे ये कह रहा हूं कि आपको एक काम और करना है। देखिए बेटे, यहां पर आपने एक काम और करना है। Let me have an another slide for you. मेरे पास एक और चीज है, वो ये है। अब आप किसी को बार-बार बताइए मत इसको, आपने एक बार बता दिया, बार-बार कहने की जरूरत नहीं है। अब लोग आपसे कहेंगे भैया बोलो मत, बहुत हो गया, आप दिखाओ करके दिखाओ। सो कहने का मतलब यह है कि आपने एक एम रख लिया। अब एम रखने के बाद में आपका सीधा काम यह है, आपने जो वो लिख के रखा है वो अपने लिए लिख के रखा है ताकि आप दिन में एक बार उसको देख सके। आप दुनिया को बार-बार नहीं बता रहे हैं कि मैं एम्स दिल्ली जाना चाहता हूं, एम्स दिल्ली जाना चाहता हूं। आप एक काम करिए, आपने बता दिया एक आध बार और अब जो है आपको अपने दिल पे पता है कि मुझे क्या करना है, और आपने अपना action, everything is action, ultimately planning paralysis नहीं होनी चाहिए। आपने प्लान बनाई, अब इसको एक्शन में ले आइए। सो इसको हम ये कह रहे हैं कि बार-बार बोलने की जरूरत नहीं है, अब आप करके दिखाइए। ये है मेन चीज, मुद्दे की बात ये है कि सक्सेसफुल आदमी इसको करके दिखाता है। और सुनिए मेरी बात को, कितना रिजल्ट आएगा, अब आप मेरी बात बड़े ध्यान से सुनिएगा। अगर आपका एम्स दिल्ली नहीं होता है, मान लीजिए एम्स दिल्ली नहीं होता है, तो ये बेटे आपका फेलियर नहीं है, आपको बहुत शानदार सक्सेस मिलेगी जो नॉर्मली इस तरह से नहीं मिलती, उससे बेहतर मिलेगी। ये बात मेरे से आप लिख के रख लीजिए।
कहने का मतलब यह है, हमारा मकसद ये नहीं है, अब हमारा क्राइटेरिया ये नहीं है कि एम्स दिल्ली नहीं होगा तो हमारा नहीं होगा, हम इस तरह का प्रेशर नहीं डालते। हमने कहा हमारा मकसद क्या है, एम्स दिल्ली, हम पूरी शिद्दत से कोशिश करेंगे कहां जाने की, एम्स दिल्ली की, हम अपना पूरा बेस्ट एफर्ट दे देंगे एम्स दिल्ली में जाने के। उसके बाद हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हो गया तो जो हो गया वो बहुत बढ़िया है, जो होता है वो बहुत अच्छे के लिए होता है, वहां से भी बहुत बड़ा काम किया जा सकता है। एक्चुअली आप ये जानते हैं कि जरूरी नहीं है कि जिंदगी में सक्सेसफुल वही लोग होते हैं जो एक पर्टिकुलर एक्स वाई जेड कॉलेज से निकलते हैं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। अगेन इन चीजों को करेक्ट पर्सपेक्टिव में रखना बहुत जरूरी है। मुझे उम्मीद है ये बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए एक और मैं आपको सजेस्ट करता हूं यहां पर, एक और मैं आपके लिए एक और बात करने आया था, वो ये, वो ये है power of allies. Power of allies का मतलब समझिए। देखिए जब आपने वर्ल्ड वॉर वन पढ़ा होगा, आपने वर्ल्ड वॉर टू पढ़ा होगा, तो आपने देखा था कि एलाइड पावर्स ने हर, हराया एक्सिस पावर्स को। सो एक्सिस पावर में आपको पता है जैसे Germany, for example Italy, Japan एक तरफ आ गए, बाकी तरफ यूएस हो गया, इंग्लैंड हो गया, uh, बाकी यूरोपियन नेशंस हो गए, रशिया हो गया, ये क्या थे, एलाइड। सो मिलजुल करके काम किया जाता है। एलाइज बहुत ज्यादा बड़ा रिजल्ट अचीव कर सकते हैं जो एक नहीं कर सकता। यह बात हमेशा याद रखिएगा। इसका मतलब यह हुआ कि जो आपके जो यहां पर एलाइज हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके जो एलाइज हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर मैं बार-बार कहता हूं कि आपका स्टडी ग्रुप कैसा है। ऐसा तो नहीं कि आपके जितने नंबर आते हैं, मान लीजिए, मान लीजिए आपके 650 नंबर आते हैं और आपके स्टडी ग्रुप में बाकी सबके 250 नंबर आते हैं। देखिए मैं ये चाहता हूं कि आप इनकी मदद करें, आप इनकी मदद करें, मेरे को आप गलत मत लीजिएगा, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इनको भूल जाइए, ये मतलब नहीं है बिल्कुल भी। मैं आपसे कह रहा हूं कि आप अपने ग्रुप में कोई ऐसा जना भी तो ला सकते हैं जिसके 700 नंबर आए और ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट ग्रुप बन जाए जिससे इनको भी फायदा हो, आपका भी फायदा हो, इनका भी फायदा हो और आपको भी फायदा हो। एलाइज बहुत जरूरी है। एक और तरीका होता है एलाइज बनाने का, आपकी फिजिक्स बहुत अच्छी है, केमिस्ट्री खराब है, biology बहुत अच्छी है, आप इमीडिएटली समझ गए कि आपने किस जने के साथ में एक स्ट्रेटेजिक अलायंस करना है जिसकी केमिस्ट्री बहुत अच्छी है। आपको यह पता है कि और उस जने की मान लीजिए फिजिक्स अच्छी नहीं है, आपकी फिजिक्स अच्छी है, तो कितना बढ़िया सिम्बायोसिस हो गया। आप ये समझ सकते हैं एक दूसरे की मदद की जा सकती है। इस तरह की जो विन विन सिचुएशंस है, यहां पर जो एलाइज है मिलकर के जो अचीव करते हैं वो बहुत बड़ी चीज करते हैं, ये सिनर्जी होती है। सो सिनर्जी का मतलब यह है कि इन सब की एनर्जी मिलकर के जब आप काम करेंगे तो आपको एक अलग ही लेवल पे रिजल्ट दिखाई देगा। अब जैसा हम कहते हैं कि वन प्लस वन बेटे दो नहीं होगा, एक और एक ग्यारह भी हो सकता है। Now this is this is truth, this is truth. ये जो एलाइज है, ये एलाइज आपको चूज करने हैं। ये एक बहुत बढ़िया तरीका हो सकता है जिससे आप, जिससे आप, आप कई बार आपको लगता है कि ये आदमी, दूसरा आदमी बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड का है और वो आपके साथ बात करता है, आपको अच्छा लगता है, दिन में पंद्रह मिनट उससे बात कर लेना, ये रहा आपकी एलआई की पावर। आपको बहुत अच्छा कोई कोई फैक्ट्स आते हैं, आपने उसको वो फैक्ट्स बता दिया। सो ये जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, ये जो विन विन सिचुएशन है, ये सक्सेस के लिए बहुत जरूरी हो सकती है। इस काम को भी आप कर सकते हैं। फाइनली एक चीज और बताता हूं आपको। सो एक फाइनल बात इस बारे में और बताता हूं आज के वीडियो में, वो ये है, वो ये है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, यहां लिखा है स्टार्ट टू फिनिश। देखिए, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये काम तो दुनिया करती है, हजारों लोग किसी काम को, काम को शुरू करना तो सबसे आसान काम है। सबसे आसान काम क्या है? काम को शुरू करना। So this is the easiest job, और इसको बेटे लाखों लोग करते हैं। आज मैं ये कर दूंगा, कल कुतुब मीनार बना दूंगा, परसों ताजमहल बना दूंगा, और मतलब बनाना कर दूंगा, और ये कर दूंगा, और वो कर दूंगा, और मैं ये कर दूंगा। ठीक है, इस तरह की आपको बहुत बातें सुनने को मिलेंगी। काम क्या कर दिया, शुरू कर दिया, लेकिन वाकई में मानिएगा इसको खत्म कितना करते हैं, यहां है सक्सेस, ये है सक्सेस। इस काम को खत्म कौन करता है? Who actually has the guts. इस पूरे रास्ते में से निकल के किसके पास ये गट्स है, किसकी ये औकात है कि वो इस काम को फिनिश करे। यहां है सक्सेस। इस रास्ते में पैर में छाले आएंगे, इसमें जो है मतलब मुश्किलें आएंगी, इतना आसान नहीं है। इस काम को जो यहां से निकलता है फिर उसे ये ग्लोरी मिलती है और वो जिंदगी भर रूल करता है। और यहां पर मैं आपसे कई बार बात कर चुका हूं, इस फिनिश के बारे में मैं एक वीडियो करूंगा। मेरे लिए ये शब्द है कि इसको आप टोटली फिनिश करते हैं कि नहीं करते हैं। कोई भी काम आपने किया, मैं कहता हूं आपने उसे टीएफ टोटली फिनिश किया कि नहीं किया, उसके जितने कंपोनेंट्स हैं उनको प्रॉपरली फॉलो किया कि नहीं किया। और ये अगर आप day in and day out करते हैं तो आप मान के चलिएगा कि आपको सक्सेस झक मार के मिलेगी ही मिलेगी। ये वही बाल हट है जो मैंने आपसे कहा था कि आप जमीन पे लेट गए और आपको <laughs> क्या मिल गया, आपको खिलौना मिल गया। अगर आप हट पे आ जाए तो बच्चों की हट के आगे तो भगवान भी नाचते हैं। कहने का मतलब ये है कि हट से तो सारी दुनिया में चीज़ों को अचीव किया जा सकता है। उम्मीद है इससे आपको फायदा होगा, कुछ चीज़ें आप जरूर करेंगे। कुछ ही दिनों में इसके फॉलो अप के साथ मिलता हूं। ये टोटली फिनिश का क्या मतलब है इसके बारे में बात करूंगा। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम है आपकी आप डालिए ताकि वो मैसेज मेरे तक पहुंचता रहे और उसका निदान किया जा सके। अभी 2024 में टाइम है, 2024 neet में टाइम है, बहुत आसानी से जो भी हमारी रिक्वायरमेंट है उसको पूरा किया जा सकता है। Thank you for your time.